को सीधा पकड़ के दो चार थप्पड़ लगाना चाहिए खींच के कि भाई होश में आओ, ठीक है?
हम्म
मेरे को अगर सामने मिला मैं तो खींच के एक थप्पड़ लगाऊँगी, फिर मैं कर, करूँगी बात कि 200 परसेंट का इसमें कोई सवाल ही नहीं है।
कॉन्फिडेंस है।
पहले खींच के दो, वो क्या क्या कहते लप्पड़, खींच के दो लप्पड़ मारेंगे, फिर हम उससे बात करेंगे क्या है भाई।
बिहार में भोजपुरी अश्लीलता तो हद हो गया, लेकिन ऐसे में अब नेता के ऊपर में भी इस भोजपुरी जो वल्गरिटी के ऊपर में जो शब्द है इस्तेमाल किया जाता है। चिराग पासवान के ऊपर में प्रमोद प्रेमी है सिंगर भोजपुरी के, उन्होंने कहा है कि चोली के ऊपर में गाने के ऊपर में चरितार्थ कर दिया है। और ऐसे में अब बिहार में यदि किसी नेता के ऊपर में तो किसी सिंगर के ऊपर में तो किसी पत्रकार के ऊपर में या किसी तरीके से किसी के ऊपर में भी गाना गा करके वायरल कर देना, फेमस होना, ये चलता रहा है। और ऐसे में अब चिराग पासवान के ऊपर में ये जो गाना गाया गया है इसका कितना बुरा असर है, हम यहाँ पे बात करेंगे। देवजानी मित्रा हैं, चिराग पासवान की प्रवक्ता हैं, इनसे बात करेंगे कि आखिर ये बिहार में चल क्या रहा है। अश्लीलता तो हद हो ही गया, लेकिन किसी के ऊपर में गाना गा देना, उसको फेमस टीआरपी चाहिए, ये कब तक चलता रहेगा मैडम?
देखिए, आपने एकदम सही वर्ड यूज़ किया। टीआरपी के लिए आदमी ये भूल जा रहा है कि चोली इज़ रिलेटेड टू रिस्पेक्ट, इज्जत।
हम्म।
जब घर से आप अपनी बेटी को विदाई करते हो या फिर जब जब घर पे आप बहू लाते हो तो आप चोली से इज्जत ढक के लाते हो।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं जो भी आपका सिंगर का नाम है, मैंने तो नाम भी नहीं मतलब ये किया सुना और मैं जानना भी नहीं चाहती हूँ, क्योंकि इस टाइप के लोगों के लिए मेरे मन में कोई इज्जत है नहीं।
हम्म।
इसीलिए नहीं है क्योंकि आपको अपना माँ का सम्मान नहीं है, आपको अपने बेटी का सम्मान नहीं है।
हम्म।
और देखिए, इसका रूट प्रमोद प्रेमी जैसे तुच्छे कलाकार, एक बोलेंगे थर्ड ग्रेड कलाकार का ये सिर्फ काम नहीं है।
हम्म।
ये नींव आज से कई सदियों पहले रखा गया था, जब पहला अश्लील गाना भोजपुरी इंडस्ट्री में आया था। तो ये ट्रेंड बनते आ रहा है और ये ट्रेंड को तोड़ना अगर होगा तो लोगों को इतना समझना होगा कि भाई आप गाना बनाते बनाते, आप औरतों के श्रृंगार में गाना बनाते बनाते अश्लीलता के इस चरम सीमा पर पहुंच गए हो कि आजकल आप माँ, बेटी, बहू या अपने पत्नी का इज्जत करना भूल रहे हो।
हम्म।
तो इस टाइप के गानों को सुनना भी पाप है। जो सुनेगा मतलब वो अपनी माँ का इज्जत नहीं करता है, जो सुनेगा मतलब अपना बहन का इज्जत नहीं करता है। और आप लोग चाहते हो कि आप लोग के साथ यही हो। और चिराग पासवान जी जो है इतने बड़े मतलब मान लीजिए यूथ नेता है, वो सबके भाई हैं। वो हमेशा बोलते हैं कि मैं बिहार का भाई हूँ, बिहार का मैं बेटा हूँ। तो आप ये कहना चाहते हैं कि एक भाई अपनी बहन का इज्जत ये ये करे, मतलब कहीं ना कहीं आप अपने ही इज्जत को नीलाम कर रहे हो और आप एक ऐसे नेता के बारे में बोल रहे हो जो नेता पूरे बिहार के लिए आज मेहनत कर रहा है, काम कर रहा है, और साथ में आपने एक ऐसा नेता का नाम लिया जिनके वजह से बिहार का अच्छा बुरा दोनों पहचान हुआ, लालू जी का, जो आज एक्चुअली तबीयत खराब था तो अभी वो दिल्ली आए।
हम्म।
सम्मान है उनका, मैं मेरे लिए।
लेकिन क्या आपको लगता क्या आपको लगता नहीं है कि चिराग जी होली में चोली बेचेंगे ये जो तरीका है किसी से बुलवाया जा रहा है गवाया जा रहा है?
मैं तो एग्जैक्टली, देखिए ये जो बंदे ने ये गाना गाया ये अकेला उसका दिमाग नहीं है।
हम्म। हम्म।
बुरे काम करने के पीछे सौ लोग आपकी मदद कर देंगे, लेकिन अगर आप आज आप अपने अगर एक डिसीजन लेंगे कि नहीं भाई मुझे ये काम कर, सारे पीछे से हट हट जाएंगे। रीजन क्या है? क्योंकि नेगेटिव चीज़ें पॉपुलर बहुत होती हैं। आप देखिए एक हत्या कहीं पे हो तो सारा मीडिया उसको कवर कर लेता है, लेकिन वहीं पे अगर कोई बूढ़े आदमी या फिर कोई ऐसा समाज से भी जो सदियों से अच्छा काम कर उसकी कवरेज नहीं मिलती है। तो ये नेगेटिव पब्लिसिटी का तुल देना हम लोग को भी बंद करना होगा और इस टाइप के गाने को वायरल करना बंद करना होगा। और इस टाइप के गाने को वायरल करने के लिए मैं आप सबको बताना चाहूँगी, आसान है, जो भी गाना ये सुन रहा है या देख रहा है उसको रिपोर्ट अब्यूज कीजिए, न्यूडिटी कीजिए, उसके लिए हैरेसमेंट कीजिए, अश्लील वाला बहुत सारे आपके वहाँ पे होता है टैग, उस पे जाके रिपोर्ट कीजिए। जैसे ही 2000 5000 लोग होगा वो तुरंत वो गाना बैन हो जाएगा। और उसका ये आपका फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, जहाँ पे भी ये गाना है, इसको तुरंत अगर आप रिपोर्ट करेंगे सब लोग मिलकर तो तुरंत ये गाना बैन हो जाएगा। और इस गाने को बढ़ने नहीं देने का ये भी एक रीज़न है कि कहीं ना कहीं ये हमारे संस्कार, बिहार की संस्कृति के खिलाफ है। ऐसे ही देखिए बिहार के बारे में हमारे बाहर के स्टेट में बहुत सारे अलग अलग सोच है कि भाई यहाँ पे जातिवाद है, यहाँ पे हत्याएं बहुत होती है, यहाँ पे औरतों का सम्मान नहीं है। तो that means कहीं ना कभी आप ये दिखाना चाहते हो कि किस भी सदी में जहाँ पे बिहार की विकास की बात कर रहे वहीं पे आप औरतों की असम्मान की बात कर रहे हो, वो भी उन नेताओं को लेके जो हमारे पिता समान, भाई समान है।
हम्म।
तो ये गलत बात है।
लेकिन एक सवाल एक सवाल ये है कि क्या मीडिया में बोलते रहने से ही काम चलेगा कि ज़मीन पर इसका जो है इम्पैक्ट हर लोग बाइकआउट किस तरीके से करें, एक मुहिम चलना चाहिए?
देखिए ऑलरेडी मैं मैं आपको बता देखिए ये गाना जब बना था तब हम लोगों ने इसका विटनेस नहीं किया था, लेकिन गाना जैसे ही वायरल किससे होता है, सोशल प्लेटफॉर्म। और सोशल प्लेटफॉर्म में आज छोटे गांव बोलिए, बड़े शहर बोलिए या अमेरिका में बैठे हुए लोग भी एक्टिव है, तो उसको बंद करने का भी तरीका जो है सोशल बॉयकॉट। सबसे पहले सोशल बॉयकॉट करना पड़ेगा। जो भी ये सिंगर है उसके तुरंत फोटो खींचिए और तुरंत उसको रिपोर्ट हैरेसमेंट, रिपोर्ट अब्यूज की कीजिए, सो that इस टाइप के गाने बनाना वो बंद करे। और साथ में उनको बोलिए भैया जी आपने जो गाना बनाया, I am sure आपने अपनी मम्मी का, अपने बहन का दिमाग में सोच के अगर बनाया होगा तो मैंने हम लोग को तो बड़ा मैंने क्या बोल दुख है कि आप अपने माँ का सम्मान नहीं करते बोल के आप किसी और के माँ का भी बहन का भी सम्मान नहीं करते, और आप भूल गए कि आप जिन नेताओं को नाम लिए वो आपके पिता तुल्य हैं, आपके बड़े भाई के समान है। तो आप कहना क्या चाहता है कि हम लोग अश्लीलता की इतने चरम सीमा पर पहुंच गए कि हम लोग भूल जा रहे हैं कि गाना बनाते वक्त भी एक शुद्ध, एक बहुत प्यारा सा एक लिरिक्स होना चाहिए। आप देखिए अभी मैथिली जी का भी आपका होली का गाना है, कितना सुंदर उन्होंने क्या कहते हैं उसमें आ, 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 ये आपका आ, कृष्ण और राधा जी का आपका होली का वो वो किया, वो सब गाना हम लोग एंजॉय करते हैं, बड़ों के साथ सुन के देखते हैं और ये सब गाना सुनने लायक उसको तुरंत बंद कर देना चाहिए और उनके ऊपर जल्द से जल्द कार्रवाई, हमारी पार्टी ने ऑलरेडी एफआईआर दर्ज उन पर किया है और आगे भी हम जितने भी मेरे भाई हैं, मेरे बंधु हैं, जितने भी बहन हैं, माता हैं, सबसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी इस गाने को जो भी सुनेगा मतलब वो घर की इज्जत नहीं करता है, वो बिहार की आ, क्या कहते हैं धर धरोहर की इज्जत नहीं करता, लैंग्वेज की वो नहीं करता। और साथ में उन जितने भी भोजपुरी कलाकार हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करूंगी, आप लोग जब भोजपुरी गाना बनाते हैं और आप जिस ढंग से एक महिला को दिखाते हैं, कृपया वो दिखाना बंद करें, क्योंकि आप जो जो चीज़ दिखाएंगे वो सारी चीज़ें आपके घर में, आपके माँ में भी है, बहन में भी है, आपकी बेटी में भी है। तो सोच समझ के गाना बनाइए, सोच समझ के बोल लिखिए, नहीं तो हम लोग ये समझ लेंगे कि आपको अपने घर में जिन्होंने आपको जन्म दिया आप उनका भी इज्जत नहीं करते हैं।
यदि एफआईआर से कुछ नहीं होगा तो इस तरह से तो चलता ही रहेगा ना।
बिल्कुल नहीं चलेगा उसको। देखिए ऑनेस्टली बताए, वायलेंट वर्ड हम यूज़ नहीं करना चाहते, लेकिन इस टाइप के आदमी को क्या सोच के तुमने ये गाना ये किया बनाया, और क्या नाम में तुम्हारा नाम में जो प्रेमी लिखा है, किस किस चीज के प्रेमी हो तुम?
हम्म, हम्म, हम्म।
इज्जत उतारने का या फिर अपने गाने को पॉपुलर करने के लिए इतना हद तक गिर गए हो कि आज मेरे जैसे इतनी सारी महिलाएं या फिर माँ या फिर बहनों का सम्मान नहीं करते हो। तो सम्मान नहीं करना जानते हो तो लप्पड़ खाने लायक हो। और जब मैं लप्पड़ मारूंगी, समझ लीजिए मैं अकेले अपने लिए नहीं मारूंगी, मैं वो सारी माँ क्या कहते हैं आपके बिहार के जितने भी महिला है मैं उनके तरफ से, और मेरा चांटा डबल गूंजेगा, क्योंकि बिहार और बंगाल दोनों का आ, क्या कहते हैं जो मेरा वो है वो साथ में मिलके मारेगा। और ये सिर्फ बिहार की इज्जत की बात नहीं है, ये हर वो औरत की इज्जत की बात है जो भारत देश में बसते हैं।
बिल्कुल। देखिए जिस तरीके से गाना किसी पे गा देना और वो भी एक सम्मानित कोई व्यक्ति हो उस पर में इस तरह से अपनी बातों को रख देना कि गाना में कुछ भी प्रमोद प्रेमी जैसे लोग यदि इस तरह से करते हैं तो ये कितना निंदनीय है और समाज में क्या इससे सभ्यता और हमारा जो संस्कृति है वो कहाँ विलुप्त होता जा रहा है, ये सबसे बड़ा विषय बना हुआ है। और ऐसे में मैडम ने जिस तरीके से साफ शब्दों में कहा है कि यदि ऐसे में वो जो लोग भी गाने वाले मिलेंगे तो हम छोड़ेंगे ऐसे नहीं। ऐसे में तो चिराग जी हैं, अब चिराग जी क्या इस पर रिएक्शन देते हैं ये भी एक बड़ा विषय है। लेकिन इस तरीके से बिहार को बर्बाद किया जा रहा है, भोजपुरी की अश्लीलता तो हद है ही, और अब किसी के ऊपर में कुछ भी गा देने से ऐसे में कितना ज़्यादा एक्शन पब्लिकली लोग करते हैं, ये बहुत बड़ा विषय बना हुआ है। और भी अपडेट्स के लिए देखिएगा। धन्यवाद।